Asha Parekh का जन्म 2 अक्टूबर 1942 को हुआ। उनकी मां सुधा उर्फ सलमा पारेख एक बोहरी मुस्लिम थी और उनके पिता बच्चू भाई पारेख हिंदू गुजराती थे। उनकी मां ने उन्हें कम उम्र में ही भारतीय शास्त्रीय नृत्य सीखने के लिए भेजा। Asha Parekh ने अपने करियर की शुरुआत एक बाल कलाकार के रूप में स्क्रीन नाम बेबी Asha Parekh से की। प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक बिमल रॉय ने एक स्टेज समारोह में उनका नृत्य देखा और उन्हें 10 साल की उम्र में उन्नीस सौ बावन की फिल्म मां में कास्ट किया और फिर उन्हें उन्नीस सौ चौवन की फिल्म बाप बेटी में दोहराया। जब वो 16 साल की थी तब उन्होंने नायिका के रूप में अपनी शुरुआत करने का फैसला किया, लेकिन उन्हें विजय भट्ट की उन्नीस सौ उनसठ की फिल्म गूंज उठी शहनाई में उनकी जगह अभिनेत्री अमिता को लिया गया, क्योंकि फिल्म निर्माता ने दावा किया था कि वो स्टार मटेरियल नहीं है। उसके ठीक आठ दिन बाद फिल्म निर्माता सुबोध मुखर्जी और लेखक निर्देशक नासिर हुसैन ने उन्हें शम्मी कपूर के साथ उन्नीस सौ उनसठ की फिल्म दिल देके देखो में नायिका के रूप में लिया, जिसने उन्हें एक बड़ी स्टार बना दिया। नासिर हुसैन ने उन्हें छह और फिल्मों में अपनी नायिका के रूप में लिया। जब प्यार किसी से होता है, फिर वही दिल लाया हूँ, तीसरी मंजिल, बहारों के सपने, प्यार का मौसम और कारवां। उनकी सभी फिल्में सुपरहिट होती थी, इसलिए उन्हें हिट गर्ल नाम से भी जाना जाता है। Asha Parekh को उनकी अधिकांश फिल्मों में मुख्य रूप से एक ग्लैमर गर्ल या डांसर या टॉम बॉय के रूप में जाना जाता था, जब तक कि निर्देशक राज खोसला ने उन्हें उनकी तीन पसंदीदा फिल्मों में दुखद भूमिकाओं में कास्ट करके एक गंभीर छवि नहीं दी। पहली 1966 की दो बदन, दूसरी उन्नीस सौ उनहत्तर की चिराग, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए Filmfare पुरस्कार के लिए नामांकन मिला, और तीसरी 1978 की मैं तुलसी तेरे आंगन की। निर्देशक शक्ति सामंत ने उन्हें उनकी अन्य पसंदीदा फिल्मों पगला कहीं का 1970, कटी पतंग 1970 में अधिक महत्वपूर्ण भूमिकाएं दी। कटी पतंग में उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का Filmfare पुरस्कार मिला। उन्होंने उधार का सिंदूर 1976 में सहायक भूमिका भी निभाई। Asha Parekh जी ने दिल दे के देखो उन्नीस सौ उनसठ से मुख्य भूमिका की शुरुआत की और जब प्यार किसी से होता है 1961, भरोसा उन्नीस जिद्दी 1964, मेरे सनम 1965, तीसरी मंजिल 1966, लव इन टोक्यो 1966, दो बदन 1966, आए दिन बाहर के उन्नीस उपकार, उन्नीस सौ सड़सठ, कन्यादान, उन्नीस सौ अड़सठ, शिकार, उन्नीस सौ अड़सठ, आया सावन झूमके, उन्नीस सौ उनहत्तर, साजन, उन्नीस सौ उनहत्तर, चिराग, उन्नीस सौ उनहत्तर, कटी पतंग, 1970, आन मिलो सजना 1970, मेरा गांव मेरा देश 1971, कारवा 1971, समाधि 1972, हीरा 1973, उधार का सिंदूर 1976, मैं तुलसी तेरे आंगन की 1978। Asha Parekh जी ने तीन गुजराती फिल्मों में यानी अपनी मातृभाषा में भी अभिनय किया। पहली फिल्म अखंड सौभाग्यवती उन्नीस थी, जो बहुत बड़ी हिट थी। उन्होंने कुछ पंजाबी फिल्मों में भी अभिनय किया, जैसे धर्मेंद्र के साथ कंकन दे ओले 1971 और दारा सिंह के साथ लंबरदारनी 1976 और साथ ही हिट कन्नड़ फिल्म शरवेगड़ा सारदरा उन्नीस सौ नवासी में भी काम किया है। एक प्रमुख नायिका के रूप में उन्होंने देवानंद, शम्मी कपूर और राजेश खन्ना जैसे अभिनेताओं के साथ लोकप्रिय ऑन स्क्रीन जोड़ी बनाई। एक प्रमुख नायिका के रूप में अपने दिन खत्म होने के बाद Asha Parekh जी ने भाभी और मां की सहायक भूमिकाएं निभाई। उनकी एक उल्लेखनीय फिल्म 1981 की कालिया है, जो एकमात्र फिल्म है जिसमें उन्होंने अमिताभ बच्चन की भाभी का रोल किया। लेकिन उन्होंने इन भूमिकाओं को अपने करियर का अजीब दौर बताया, इसलिए उन्होंने फिल्मों में अभिनय करना बंद कर दिया और उनके दोस्तों ने उन्हें टेलीविजन निर्देशक बनने की सलाह दी। उन्होंने उनकी सलाह मानी और 1990 के दशक की शुरुआत में गुजराती धारावाहिक ज्योति से टेलीविजन निर्देशक बन गई। उन्होंने आकृति नामक एक प्रोडक्शन कंपनी बनाई और पलाश के फूल, बाजे पायल, कोरा कागज और एक कॉमेडी दाल में काला जैसे धारावाहिकों का निर्माण किया। वो उन्नीस सौ चौरानवे से 2000 तक सिने आर्टिस्ट एसोसिएशन की अध्यक्ष रही हैं। Asha Parekh भारत के सेंसर बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष थी। वो उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2001 तक इस पद पर रही, जिसके लिए उन्हें कोई वेतन नहीं मिला। लेकिन फिल्मों को सेंसर करने और शेखर कपूर की एलिजाबेथ को मंजूरी नहीं देने के लिए काफी विवाद हुआ। सन 2017 में द हीट गर्ल शीर्षक से उनकी आत्मकथा खालिद मोहम्मद द्वारा सहलिखित रिलीज हुई थी।
Asha Parekh जी आजीवन अविवाहित रही है। वो निर्देशक नासिर हुसैन के साथ रोमांटिक रूप से जुड़ी हुई थी, जो पहले से ही शादीशुदा थे, लेकिन दोनों के परिवारों के सम्मान के कारण उन्होंने उनसे शादी नहीं की। उनके नाम पर सांता क्रूज मुंबई में एक अस्पताल है, जिसे बीसीजे अस्पताल और Asha Parekh रिसर्च सेंटर कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने मेडिकल और सर्जिकल विंग के लिए दान दिया था। Asha Parekh ने अपने चार दशक से अधिक लंबे करियर में पचासी से अधिक फिल्मों में काम किया है। Asha Parekh जी को दो Filmfare पुरस्कारों सहित कई पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। उन्नीस में सिनेमा के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए भारत सरकार द्वारा उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। 2002 में उन्हें Filmfare life time achievement award से सम्मानित किया गया और 2020 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। Mimicry TV हिंदी सिनेमा की मल्टी टैलेंटेड अभिनेत्री, निर्माता, निर्देशक Asha Parekh जी के फिल्मी सफर को सलाम करता है।